नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का फुचर स्टेडी चैनल पर और आज कई दिन हो गया आप लोगों से बात करें बात भी कर लेते हैं पुड़ासा कैमरा स्मॉल कर लेता हूं ठीक है दिख रहा हूंगे मैं आप लोगों को अंदेरा हो रहा है इस टाइम अब दिख रह आप लोग हैं सेकंड ग्रेड की एक्जाम अभी 24 को है और 26 को अगर किसी ने नहीं देखा है तो देख लेना क्योंकि एक्जाम देनी है बढ़िया से तो 24, 26 और 24 को फस्ट पेपर है GKS वाला रो जिनका और 24 को भी हो सकते हैं 2-3 पेपर उसमें अलग-लग रिजन के अलग-ल इस वार ऐसे सी बहुत फास्ट है तो उसमें उन्होंने टाइपिंग की डेड़ देर की है चार और पांस तारीक तो चार और पांच को कले ना रही बार टैन प्लस टू की जिसके लिए मैंने वीडियो बनाई थी उसका टाइपिंग है 6 तारीक को 6 जनवरी को अब जनवरी क लिए बाते कर रहा हूं मैं तो हाली में हैं तो थोड़ा सा स्पीड मना लो टाइपिंग वालों को लिए भी ओल डा बेस्ट अच्छे सोफट्वेर में अच्छी तरीके से प्रेक्टिस करों कई बार क्या होता है अपन टाइपिंग करते रहते हैं गंटे दो गंटे तीन ग गए लगाता लगा होगे तो फिर अंगुलियां काम करना बंद कर देंगे दर्द होगा आपके आतों में ठीक है और क्या बताना चाहरा था मैं आपसे बस आपके आलचाल पूछने थे हाँ एक मैं डिस्क्रेप्शन में लिंक डालूंगा हमारे भी हम सर हैं तो उनका चैनल है तो उस पर वो पीटी परेड योगा सारे करवाएंगे तो ये अपने लिए बहुत जरूरी होता है योगा करना पीटी परेड तो वो इन फ्यूचर आने वाले टाइम में आपके लिए बहुत हल्पूल होगा योगा पीटी परेड सारी चीजे कि किस प्रकार से फोरसेज मे में डाल दूँगा वहां से आप लोग क्या करना उस पर क्लिक करना लिंक पर और उस चैनल को सब्सक्राइब कर देना ठीक है और सब्सक्रिप्शन जितने बढ़ेंगे उतना ही वो कंटेंट और ज्यादा आता जाएगा क्योंकि सर ने स्पेशली कहा है और आप लोगों को भी यह मालो जितने भी अपने इस चैनल के सब्सक्राइबर हैं उन्हें वहां भी जुड़ना है क्योंकि अगर मुझे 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 मिला तो मैं वहां भी वीडियो अपलोड करता रहूंगा तो इसलिए दोनों ही चैनल अभी मैं डिस्क्रेप्शन का मतलब आजाता है पूरा डिटेल तो उसमें मैं डाल दूंगा लिंक डालूंगा लिंक पे क्लिक करना नया चैनल खुल जाएगा सब्सक्राइब कर लेना बाकी उमीद है गरवाले भी आपके सभी ठीक होंगे स्वस्त होंगे सरदी का मुझे मैं थोड़ा ध्यान रखना एक दिन हो जाती है तो बड़िया से तेहरी करो इस बार अच्छी विकेंसीज हैं दूसरा और क्या बात करूं आपसे बड़िया आप पड़ी रहे हैं समझदार आप हैंगी समझाने की ज़्याद आवशक्ता है नहीं तो कोई भी मन में डाउट हो तो पूछ सकते हो बाकाइदा क्या बताएंगी समझदार लोगों को क्या बताएजाए कुछ समझभें नहीं आरा की समझदार लोगों क्या बताया जाए तो यही मोटिवेशन आप लोगों के लिए हाज गल आपको पताए सेसी जीडि में फ़र्ट ग्रेड के पर लोग तरस्त हैं नोकरी लेने के लिए तो आप लोग जितने भी एक एक फोम निकलता है उस पर लाखों की वीडर रहती है तो उसमें आपका नमबर आना ज़र रही है एक बार मिल जाएगा आपको नोकरी आपको नॉर्मल लगेंगी इस चीजे की नॉर्मल है तो अभी मै एक मेरे फ्रेंड हैं उनसे बात भी कर रहा था कि ताकि आपसे मुलागात करवा दो लेकिन थोड़ा अंदेरा है तो उनकी वीडियो नहीं अप्लोड कर सकते अभी उसक्लियर नहीं आएगा वनना उनसे मैं क्यूशन्स करता कि कैसे उन्होंने सक्सेस राप्त की वो मैंने अब करेंगे इसे तो आने वाले टाइम में अपन देखते हैं कि ऐसे एक दू वीडियो अप्लोड किये जाएं ठीक है है वागि अपना ध्यान रखें फैमिली का ध्यान रखें पढ़ाई का ध्यान रखें सुबह नहीं उठा जाता कोई बात नहीं ना लेट नाइड तक प से पढ़ी की गई पढ़ाई तब तक help नहीं करेगी जब तक आप उसे लिखोगे नहीं और लिखने के बाद उसका revision भी मांगती है स्टडी ठीक है तो बड़िया जहां से भी पढ़ रहे हो खुब कंटेंट पढ़ा है पढ़ो और और कौन से एक्जाम आने वाली है नेरबाई अभी तो कोई ऐसा है नहीं जीडी भी आएगी दिली प्लिस भी आएगी सीटी रास्तान में आने वाली है ठीक है अभी इतना ही अभी अंदेरा हो चुका है अंदेरा क्या यह रिजन हो गया था इसमें चलो ठीक है थेंको सो मच बाई टेक केर